Om Shanti. आज दिनांक 23 Febuary 2023, प्रातः मुरली बाप दादा मधुबन। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हारा फर्ज है एक दो को बाप और वर्षे की याद दिलाकर सावधान करना, इसमें ही सबका कल्याण समाया हुआ है। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम्हारा फर्ज है एक दो को बाप और वर्षे की याद दिलाकर सावधान करना, इसमें ही सबका कल्याण समाया हुआ है। अर्थात तिरसठ जन्मों से हम स्वयं को भूले, अपने पिता परमात्मा को भूले, माया के वशीभूत होकर मनमत परमत पर चलकर नीचे ही गिरते आए। अब स्वयं भगवान निराकार परमात्मा हम आत्माओं को अपना बच्चा एडॉप्ट करते और ज्ञान के कोई रहस्य बताते। बाबा कहते, मैं कल्याणकारी तुम्हारा पिता शिव निराकार परमात्मा हूं। अब मैं सारे पुरानी दुनिया का विनाश कर नई दुनिया स्थापन करता हूं, तो तुम बच्चों को नई दुनिया की स्थापना का निमित्त बनाता हूं। तो तुम बच्चों का फर्ज है बाप और वर्षे की सबको याद दिलाना, क्योंकि इसमें ही कल्याण सबका है। क्योंकि तुम बच्चे निमित्त बने हो विश्व कल्याण के, तो तुम्हें ही सबको बाप का परिचय देना है, बाप और वर्षे की याद दिलाना है, सबका कल्याण करना है। इसीलिए बाबा कहते, जब तुम आपस में मिलते हो तो नमस्ते आदि करते हो, इसमें किसका कल्याण होता नहीं। कल्याण तब होगा जब तुम एक दो को सावधानी देंगे, स्वदर्शन चक्रधारी अक्षर से सब कुछ समझ जाएंगे। स्वदर्शन चक्र का राज बताना और एक दो को बाप का परिचय देना, इसमें ही सबका कल्याण समाया हुआ है। तो सबको खबरदार करते जाओ, एक बाप को याद करो, उसके वर्षे को याद करो, इसमें ही कल्याण समाया हुआ है। बाप आए हैं बच्चों को स्वर्ग का वर्षा देने, तो बच्चों को कितनी खुशी रहनी चाहिए। कहते भी हैं खुशी जैसी खुराक नहीं।
जो सदैव खुशी मौज में रहते हैं, उनके लिए वह जैसे खुराक होती है। 21 जन्म मौज में रहने की यह जबरदस्त खुराक है। यह खुराक सदैव एक दो को खिलाते रहो। एक दो की जबरदस्त खातिरी यह करनी है। ऐसी खातिरी और कोई मनुष्य मनुष्य की कर ना सके। तुम बच्चे श्रीमत पर सभी की रूहानी खातिरी करते हो। सच्ची सच्ची खुश खेराफत भी यह है। किसको बाप का परिचय देना? मीठे बच्चे जानते हैं बेहद के बाप द्वारा हमको जीवन मुक्ति की खुराक मिलती है। सतयुग में भारत जीवन मुक्त था, पावन था। बाप बहुत बड़ी ऊंची खुराक देते हैं। बाबा बहुत बड़ी ऊंची खुराक देते हैं। तब तो गायन है। अतीन्द्रिय सुख पूछना हो तो गोप गोपियों से पूछो। यह ज्ञान और योग की कितना फर्स्ट क्लास वंडरफुल खुराक है। और यह खुराक एक ही रूहानी सर्जन के पास है और किसको इस खुराक का मालूम ही नहीं। बाप कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हारे लिए तीरी अर्थात हथेली पर सौगात ले आया हूं। मुक्ति, जीवन मुक्ति की यह सौगात मेरे पास ही रहती है। कल्प कल्प में ही आकर तुमको देता हूं, फिर रावण छीन लेता है। तो अभी तुम बच्चों को कितना खुशी का पारा चढ़ा रहना चाहिए। तुम जानते हो हमारा एक ही बाप टीचर और सच्चा सच्चा सदगुरु है जो हमको साथ ले जाते हैं। मोस्ट बिलवेट बाप से विश्व की बादशाही मिलती है। यह कम बात है क्या? तो सदैव हर्षित रहना चाहिए। Godly student life is the best. यह अभी का ही गायन है ना? फिर नई दुनिया में भी तुम सदैव खुशियां मनाते रहेंगे। दुनिया नहीं जानती कि सच्ची सच्ची खुशियां कब मनाई जाएंगी। मनुष्यों को तो सतयुग का ज्ञान ही नहीं है, तो यहां ही मनाते रहते हैं, परंतु इस पुरानी तमोप्रधान दुनिया में खुशी कहां से आई? यहां तो त्राही त्राही करते रहते हैं, कितना दुख की दुनिया है। बाप तुम बच्चों को कितना सहज रास्ता बताते हैं। गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान रहो, धंधा धोरी आदि करते भी मुझे याद करते रहो।
जैसे आशिक और माशूक होते हैं, वह तो एक दो को याद करते रहते हैं, वह उनका आशिक, वह उनका मासूक होता है। यहाँ यह बात नहीं है, यहाँ तुम सभी एक मासूक के जन्म जन्मांतर के आशिक हो रहते हो। बाप कभी तुम्हारा आशिक नहीं बनता। तुम उस मासूक से मिलने के लिए याद करते आए हो। जब दुख जास्ती होता है तो जास्ती सिमरन करते हैं। गायन भी है, दुख में सुमिरन सब करें, सुख में करे ना कोई। इस समय बाप भी सर्वशक्तिवान है, तो दिन प्रतिदिन माया भी सर्वशक्तिवान तमो प्रधान बनती जाती है। इसलिए अब बाप कहते हैं, मीठे बच्चे देही अभिमानी बनो, अपने को आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो और साथ साथ देवीय गुण धारण करो, तुम ऐसे लक्ष्मी नारायण बन जाएंगे। इस पढ़ाई से मुख्य बात है ही याद की। बाबा कहते इस पढ़ाई में मुख्य बात है ही याद की। ऊंच ते ऊंच बाप को बहुत प्यार स्नेह से याद करना चाहिए। वह ऊंच ते ऊंच बाप ही नई दुनिया स्थापन करने वाला है। बाप कहते हैं मैं आया हूं तुम बच्चों को विश्व का मालिक बनाने, इसलिए अब मुझे याद करो तो तुम्हारे अनेक जन्मों के पाप कट जाएंगे। पतित पावन बाप कहते हैं तुम बहुत पतित बन गए हो, इसलिए अब तुम मुझे याद करो तो तुम पावन बन और पावन दुनिया का मालिक बन जाएंगे। पतित पावन बाप को ही बुलाते हैं ना। अब दुनिया भी तो तमो, बाबा कहते अब दुनिया भी तो पूरी पतित बन गई है। अब बाप आए हैं तो जरूर पावन बनना पड़े। बाप दुख हरता सुख करता है, बरोबर सतयुग में पावन दुनिया थी तो सभी सुखी थे। अब बाप फिर से कहते हैं बच्चे शांति धाम और सुखधाम को याद करते रहो। अभी है संगम युग, खिवैया तुमको इस पार से उस पार ले जाते हैं। नैया कोई एक नहीं, सारी दुनिया जैसे एक बड़ा जहाज है, उनको पार ले जाते हैं। तुम मीठे बच्चों को कितनी खुशी रहनी चाहिए, तुम्हारे लिए तो सदैव खुशी ही खुशी है। बेहद का बाप हमको पढ़ा रहे हैं। वाह, यह तो कब ना सुना ना पढ़ा। भगवानुवाच मैं तुमको रूहानी बच्चों को राजयोग सिखला रहा हूं, तो पूरी रीति सीखना चाहिए, धारणा करनी चाहिए, पूरी रीति पढ़ना चाहिए। पढ़ाई में नंबरवार तो सदैव होते ही हैं। अपने को देखना चाहिए मैं उत्तम हूं, मध्यम हूं या कनिष्ठ हूं। बाप कहते हैं अपने को देखो, मैं ऊंच पद पाने के लायक बना हूं, रूहानी सर्विस करता हूं। क्योंकि बाप कहते हैं बच्चे सर्विसेबल बनो, फॉलो करो। मैं आया ही हूं सर्विस के लिए, रोज सर्विस करता हूं, इसलिए ही तो यह रथ लिया है। इनका रथ बीमार पड़ जाता है तो भी मैं इनमें बैठ मुरली लिखता हूं। मुख से तो बोल नहीं सकते तो मैं लिख देता हूं ताकि बच्चों के लिए मुरली मिस ना हो। तो मैं भी सर्विस पर हूं ना। यह है रूहानी सर्विस। तुम भी बाप की सर्विस में लग जाओ। बाबा कहते ऑन गॉडर गॉड फादरली सर्विस। बाप ही तुमको सारे विश्व का मालिक बनाने आए हैं। जो अच्छा पुरुषार्थ करते हैं उनको महावीर कहा जाता है। देखा जाता है कौन महावीर हैं जो बाबा के डायरेक्शन पर चलते हैं। बाप का फरमान है अपने को आत्मा समझ, भाई भाई देखो, इस शरीर को भूल जाओ। बाबा भी शरीर को नहीं देखते। बाबा कहते मैं आत्मा को देखता हूं। बाकी यह तो ज्ञान है कि आत्मा शरीर बिगर बोल नहीं सकती। मैं भी इस शरीर में आया हूं, लोन लिया हुआ है। शरीर के साथ ही आत्मा पड़ सकती है। बाबा की बैठक यहाँ है, यह है अकाल तख्त। आत्मा अकाल मूर्त है। आत्मा कब छोटी बड़ी नहीं होती है। शरीर छोटा बड़ा होता है। जो भी आत्माएं हैं उन सभी का तख्त यह भ्रकुटी का बीच है। शरीर तो सभी के भिन्न भिन्न होते हैं। किसको अकाल तख्त पुरुष का है, किसका अकाल तख्त स्त्री का है, किसका अकाल तख्त बच्चे का है। बाप बैठ बच्चों को रूहानी ड्रिल सिखलाते हैं। जब कोई से बात करो तो पहले अपने को आत्मा समझो। हम आत्मा फलाने भाई से बात करते हैं। बाप का पैगाम देते हैं कि शिव बाबा को याद करो, याद से ही जंक उतरनी है। बाबा कहते याद से ही जंक उतरनी है। सोने में जब अलाय पड़ती है तो सोने की वैल्यू ही कम हो जाती है।
तुम आत्माओं में भी जंक पड़ने से तुम वैल्यूलेस हो गए हो। अब फिर पावन बनना है। तुम आत्माओं को अब ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है। उस नेत्र से अपने भाइयों को देखो। भाई भाई को देखने से कर्मेंद्रियां कब चंचल नहीं होंगी। राज भाग लेना है, विश्व का मालिक बनना है तो यह मेहनत करो। भाई भाई समझ सभी को ज्ञान दो तो फिर यह टेव अर्थात आदत पक्की हो जाएगी। सच्चे सच्चे ब्रदर्स तुम सभी हो। बाप भी ऊपर से आए हैं, तुम भी आए हो। बाप बच्चों सहित सर्विस कर रहे हैं। सर्विस करने की बाप हिम्मत देते हैं। हिम्मते मर्दा ते मदद बाप। तो यह प्रैक्टिस करनी है। मैं आत्मा भाई को पढ़ाता हूं, आत्मा पढ़ती है ना, इसको स्पिरिचुअल नॉलेज कहा जाता है, जो रूहानी बाप से ही मिलती है। संगम पर ही बाप आकर यह नॉलेज देते हैं कि अपने को आत्मा समझो। तुम नंगे आए थे, फिर यहां शरीर धारण कर तुमने चौरासी जन्म पार्ट बजाया है, अब फिर वापस चलना है। इसलिए अपने को आत्मा समझ, भाई भाई की दृष्टि से देखना है। यह मेहनत करनी है। अपनी मेहनत बाबा कहते अपनी मेहनत करनी है, दूसरे में हमारा क्या जाता है। चैरिटी बिगेंस एट होम, अर्थात पहले खुद को आत्मा समझ, फिर भाइयों को समझाओ तो अच्छी रीति तीर लगेगा। यह जोहर भरना है, मेहनत करेंगे तब ही ऊंच फल पाएंगे। बाप आए ही हैं फल देने के लिए, तो मेहनत करनी पड़े, कुछ सहन भी करना पड़ता है। तुम्हें कोई उल्टी सुल्टी बात बोले तो तुम चुप रहो। तुम चुप रहेंगे तो फिर दूसरा क्या करेगा? ताली दो हाथ से बजती है, एक से मुख की ताली बजाई जाती है। दूसरा चुप कर दे तो वह आपे ही चुप हो जाएंगे। ताली से ताली बजने से आवाज हो जाता है। बच्चों को एक दो का कल्याण करना है। बाप समझाते हैं, बच्चे सदैव खुशी में रहने चाहते हो तो मन मना भाव, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। भाइयों अर्थात आत्माओं तरफ देखो, भाइयों को भी यह नॉलेज दो। यह टेव पड़ जाने से फिर सब कभी क्रिमिनल आई धोखा नहीं देगी। ज्ञान के तीसरे नेत्र से तीसरे नेत्र को देखो। बाबा भी तुम्हारी आत्मा को ही देखते हैं। कोशिश यह करनी है सदैव आत्मा को ही देखें, शरीर को देखें ही नहीं। योग कराते हो तो भी अपने को आत्मा समझ, भाइयों को देखते रहेंगे तो सर्विस अच्छी होगी। बाबा ने कहा है भाइयों को समझाओ, भाई सभी बाप से वर्षा लेते हैं। यह रूहानी नॉलेज एक ही बार तुम ब्राह्मण बच्चों को मिलती है। तुम ब्राह्मण हो फिर देवता बनने आए हो। इस संगम युग को थोड़े ही छोड़ेंगे, नहीं तो पार कैसे जाएंगे, कूदेंगे थोड़े ही। यह वंडरफुल संगम युग है, तो बच्चों को रूहानी यात्रा पर रहने की टेव डालनी है। तुम्हारे ही फायदे की बात है। बाप की शिक्षा भाइयों को देनी है। बाप कहते हैं मैं तुम आत्माओं को ज्ञान दे रहा हूं, आत्मा को ही देखता हूं। मनुष्य मनुष्य से बात करेगा तो उनके मुंह को देखेगा ना। तुम आत्मा से बात करते हो तो आत्मा को ही देखना है। भल शरीर द्वारा ज्ञान देते हो, परंतु इसमें शरीर का भान तोड़ना होता है। तुम्हारी आत्मा समझती परमात्मा बाप हमको ज्ञान दे रहे हैं। बाप भी कहते हैं हे आत्माओं, आत्माओं को देखता हूं। आत्माएं भी कहती हैं हम परमात्मा बाप को देख रहे हैं, उनसे नॉलेज ले रहे हैं। इसको कहा जाता है स्पिरिचुअल ज्ञान की लेन देन, आत्मा की आत्मा के साथ। आत्मा में ही ज्ञान है, आत्मा को ही ज्ञान देना है। यह जैसे जोहर है, तुम्हारे ज्ञान में यह जोहर भर जाएगा तो किसको भी समझाएंगे तो झट से तीर लग जाएगा। बाप कहते हैं प्रैक्टिस करके देखो तीर लगता है या नहीं। यह नई टेव अर्थात आदत डालनी है तो फिर शरीर का भान निकल जाएगा। माया के तूफान कम आएंगे, बुरे संकल्प नहीं आएंगे, क्रिमिनल आई भी नहीं रहेगी। हम आत्मा ने चौरासी का चक्र लगाया, अब नाटक पूरा होता है। अब बाबा की याद में रहना है। याद से ही तमो प्रधान से सतो प्रधान बन, सतो प्रधान दुनिया के मालिक बन जाएंगे। कितना सहज है बाप जानते हैं। बच्चों को यह शिक्षा देना भी मेरा पार्ट है, कोई नई बात नहीं। हर पांच हजार वर्ष बाद हमको आना होता है। मैं बंधायमान हूं, बच्चों को बैठ समझाता हूं, मीठे बच्चे रूहानी याद की यात्रा में रहो।
तो अंतमति सोगति हो जाएगी। यह अंतकाल है ना? मामेकम याद करो तो तुम्हारी सदगति हो जाएगी। याद की यात्रा से पाया अर्थात पिल्लर मजबूत हो जाएगा। यह देही अभिमानी बनने की शिक्षा एक ही बार तुम बच्चों को मिलती है। कितना वंडरफुल ज्ञान है। बाबा वंडरफुल है तो बाबा का ज्ञान भी वंडरफुल है। कब कोई बता ना सके। अभी वापस चलना है, इसलिए बाबा कहते हैं, मीठे बच्चों यह प्रैक्टिस करो, अपने को आत्मा समझ आत्मा को ज्ञान दो। तीसरे नेत्र से भाई को, भाई भाई को देखना है, यही बड़ी मेहनत है। अच्छा, मीठे मीठे सिकिल दे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार में बाबा बोले, पहली पॉइंट, आत्मा भाई भाई को देखने का अभ्यास करना है। अपने को आत्मा समझ भाई भाई को ज्ञान देना है। महावीर बन इस फरमान को पालन करना है। आत्मा भाई भाई को देखने का अभ्यास करना है। अपने को आत्मा समझ भाई भाई को ज्ञान देना है। महावीर बन इस ज्ञान, इस फरमान को पालन करना है। दूसरी पॉइंट बाबा कहते, तुम्हें कोई उल्टी सुलटी बात बोले तो तुम चुप रहो। ताली दो हाथ से बजती है, एक हाथ ने, बाबा कहते एक ने मुख की ताली बजाई, दूसरा चुप कर दे तो वह आपे ही चुप हो जाएंगे। तुम्हें कोई उल्टी सुलटी बात बोले तो तुम चुप रहो। ताली दो हाथ से बजती है, एक ने मुंह की ताली बजाई, दूसरा चुप कर दे तो वह आपे ही चुप हो जाएंगे। वरदान दिया बाबा ने। वरदान में बाबा कहते अमृत बेले के फाउंडेशन द्वारा सारे दिन की दिनचर्या को ठीक रखने वाले सहज पुरुषार्थी भाव। अमृत बेले के फाउंडेशन द्वारा सारे दिन की दिनचर्या को ठीक रखने वाले सहज पुरुषार्थी भाव। डिटेल में बाबा समझाते, जैसे ट्रेन को पटरी पर खड़ा कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली रास्ते पर चलती रहती है।
ऐसे ही रोज अमृत बेले याद की लकीर पर खड़े हो जाओ। अमृत बेला ठीक है तो सारा दिन ठीक हो जाएगा। अमृत बेले का फाउंडेशन पक्का है तो सारा दिन स्वतः सहयोग मिलता रहेगा और पुरुषार्थ भी सहज हो जाएगा। जो सदा बाप की याद और श्रीमत की लकीर के अंदर रहने वाली ऐसी सच्ची सीताएं हैं, उनके नस नस में एक राम की स्मृति का आवाज रहता है। स्लोगन में बाबा कहते, बाबा की मदद को कैच करना है तो बुद्धि को एकाग्र कर लो। बाबा की मदद को कैच करना है तो बुद्धि को एकाग्र कर लो। अच्छा, ये थे बाबा के महावाक्य। ओम शांति।